नमस्कार दोस्तों, मैं आपका गाइड ओजांक और आपने मुझसे पूछा कि सर हम लोग प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, प्रिपरेशन का अगला चरण क्या हो सकता है। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से बात करने जा रहा हूं, अगर मुझे तैयारी करनी है और एनसीईआरटी एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है। हम जैसा जानते हैं कि जब हमें अपनी तैयारी शुरू करनी होती है तो सबसे ऑथेंटिक सोर्स के रूप में एनसीईआरटी हमारे सामने आता है। लेकिन एनसीईआरटी जितना आसानी से आपसे कह दिया जाता है या आप जो सुनते हैं इंटरनेट पे देखते हैं कि एनसीईआरटी पढ़ लो, बेसिक्स जो है वो क्लियर हो जाएंगे। जब आप उन बुक्स को इकट्ठा करते हो, फॉर एग्जांपल मैं ज्योग्राफी की बात करूं, कक्षा छह से कक्षा बारह तक, सिक्स टू ट्वेल्व, तो आपके सामने जो है वो नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपके सामने आ जाते हैं। बहुत ज्यादा जो होता है वो इनपुट्स हैं। अगर आप वहां से देखोगे तो कुल मिलाकर एनसीईआरटी अगर हम देखें तो लगभग इक्यावन बुक्स हमें जो है स्टडी करनी पड़ती है। ये बहुत ही ह्यूज जो है इनपुट माना जाता है, काफी बड़ा जो है वो इनपुट माना जाता है। तो ऐसी कंडीशन में जहां तक हम इस बात को समझ पाते हैं कि हमें जो है वो एनसीईआरटी में बहुत प्रिसाइज स्टडी करनी है, साथ ही साथ हमें जो एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं कोई गारंटी नहीं कि जब आप उसको पढ़ रहे हैं तो आपकी अंडरस्टैंडिंग उसी तरह डेवलप हो पाए, यानी आपको बिटवीन द लाइंस पढ़ने की एक आदत होनी चाहिए। बिटवीन द लाइंस का मतलब हुआ कि जहां पर आप जो चीजें लिखी गई हैं, जो चीजें आपको बताई जा रही हैं, उनके आप बेस पे आप उनकी अंडरस्टैंडिंग कैसे कर सकते हो, उसको अप्लाई पार्ट के साथ कैसे लेकर जा सकते हो। यानी एनसीईआरटी को सिर्फ कह देना कि आपके लिए बहुत आसान है, ये उतना आसान नहीं है। तो इसी को देखते हुए मैंने एक एनसीईआरटी आंदोलन शुरू किया है, जहां पर उसके प्रति एक जो है अवेयरनेस जो है वो फैलाना है। मेरी पूरी टीम लगातार इस पर प्रयास करे और आज उसी के अंतर्गत मैं ज्योग्राफी पे आपसे बात करूंगा, सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी। पहली बात तो यहाँ दो मिथक हैं, हम नई पढ़ें या पुरानी पढ़ें। तो अगर मैं ज्योग्राफी जैसे सब्जेक्ट की बात करूं तो आप हमेशा जो है नई एनसीईआरटी को प्रेफर करें, क्योंकि जो अभी ओरिएंटेशन है क्वेश्चंस का वो एक अलग तरीके से आ रहा है, वहां पर एनवायरनमेंट के कंसर्न्स जो है वो ज्यादा है, अप्लाइड पार्ट ज्यादा है। तो ऐसी कंडीशन में नई एनसीईआरटी आपके काम करे, करेगी। दूसरा, कई बार लोग जो है वो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ते हैं, उन्हें लगता है कि सिक्स सेवन एट तो बहुत छोटी है, बेसिक है, बच्चों की तरह हमें उसमें नहीं पढ़ना है। बट यही सबसे बड़ी मिस्टेक हो जा रही है। यूपीएससी प्री में जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास की एनसीईआरटी से ज्यादा आ रहे हैं, वो डायरेक्टली वहां से उठाकर जो है वो क्वेश्चन कर रहे हैं, क्योंकि इस तीनों एनसीईआरटीज में वो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच क्रिएट किया गया है, जहां एनवायरमेंट और ज्योग्राफी को मिक्स करके पढ़ाया गया है, और इसी तरह के क्वेश्चन हमें यूपीएससी में देखने को मिल रहे हैं। तो आइए आज मैं आपके सामने जो है वो एक प्रेजेंटेशन दे रहा हूं। उस प्रेजेंटेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है और वो है आज मैं सिक्स क्लास की एनसीईआरटी आपसे डिस्कशन करूंगा। अब इस सिक्स क्लास की एनसीईआरटी में मैं आपको ये बताऊंगा कि हमें मिनिमम टाइम में कौन-कौन से चैप्टर्स और कौन-कौन सी हेडिंग्स और कौन-कौन सी सब हेडिंग्स पढ़नी है। यानी जो मेरा एक्सपीरियंस है इस चीज को पढ़ाने का, उस चीज के हिसाब से आप केवल उतनी ही चीजों को पढ़ें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी सिक्स क्लास की एनसीईआरटी में मुझे यही चैप्टर का यही टॉपिक ही पढ़ना है, यही हमारा प्रयास रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम सिक्स क्लास की एनसीईआरटी पे बात करते हैं। बेसिकली सिक्स क्लास की एनसीईआरटी पढ़ते समय जो पहली एक इंपॉर्टेंट बात होगी, ये एनसीईआरटी आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत जरूरी है। इसलिए भी क्योंकि ये आपकी ज्योग्राफी का बेस बनाता है। बिना इस क्लास को पढ़े हुए आप ज्योग्राफी के बेस को उतने अच्छे तरीके से अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड यानी अक्षांश और देशांतर की बात करूं तो ये तो आप जो है वो ऊपरी क्लास में ही पढ़ पाओगे, लेकिन यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स अच्छे दिए हैं। वो एग्जाम्पल जैसे मान लो जो है वो नक्षत्रों के बारे में, ध्रुव तारे के बारे में, और मैंने देखा है कि प्री में डायरेक्टली वहां से क्वेश्चन डायरेक्टली उठाकर रख दिया है। कई बार जब हम जिन चीजों को नेग्लेक्ट कर देते हैं बहुत आसान मान के, वो कई बार हमारे लिए बहुत मुसीबत पैदा कर देते हैं। तो अब मैं इस प्रेजेंटेशन में आपको बताने जा रहा हूं, आप चाहे तो अपनी जो है वो एनसीईआरटी की बुक्स में इसको मेंशन कर सकते हैं, हमें कैसे पढ़ना है और इसको क्या लेकर आना है। पहली बात, जो हमारा पहला टॉपिक है सौर मंडल में पृथ्वी, यानी कि जो अर्थ इन सोलर सिस्टम। तो जो सोलर सिस्टम में अर्थ के बारे में बात हो रहा है, हम सबसे पहले यहाँ टॉपिक लेंगे। इसमें हमें सबसे पहले हमें सोलर सिस्टम यानी सौर मंडल के बारे में पढ़ना है। दूसरा पृथ्वी और चंद्रमा के बारे में पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है। क्षुद्र ग्रह यानी एस्ट्रॉइड्स के बारे में जो हम लोग कहते हैं, मीटियोर्स जो हमारे पास होते हैं, एस्ट्रॉइड एंड मीटियोर्स, इसके बारे में पढ़ना ये इस साल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लगातार इस तरह के जो इंपैक्ट्स हमारे यहाँ देखने को मिल रहे हैं, और उल्का पिंड जो है वो उसके बारे में हमें पढ़ना है, राइट। तो आपने एस्ट्रॉइड बेल्ट के बारे में पढ़ा, इसके बाद आप मीटियोर्स के बारे में जो बहुत ही छोटे यानी क्षुद्र ग्रहों से भी एक छोटा पार्ट होता है जो हमारी पृथ्वी पर लगातार गिरता रहता है। एक्चुअली इसके क्वेश्चंस कई बार आ भी चुके हैं पहले, जैसे टूटता हुआ तारा, हमें उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उल्का पिंड जो होता है वो जब हमारी पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करता है तो वो टूटता हुआ यानी शूटिंग स्टार के रूप में दिखाई पड़ता है। फिर एक बार क्वेश्चन पूछा गया जो शूटिंग स्टार होता है वो वायुमंडल की किस पेटी में यह फेनोमेनन पाया जाता है, यानी ट्रोपोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में, मेसोस्फीयर में या एक्सोस्फीयर में। तो आपको ये पता होना चाहिए ये जो शूटिंग प्रोसेस होता है वो मेसोस्फीयर यानी मध्य मंडल में पाया जाता है। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यानी इस चैप्टर में सिर्फ आपको चार हेडिंग पढ़नी है, ये आपका काम बहुत आसान हो गया। आप कुछ जो है वो थोड़ा सा समय में लगाकर आप आसानी से उसको पढ़ सकते हैं। आइए सिक्स क्लास की एनसीईआरटी में जो हमारा सेकेंड चैप्टर है वो है ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर, यानी ग्लोब के बारे में अक्षांश एवं देशांतर यानी लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड। तो जो हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं they are known as latitudes, और जो वर्टिकल लाइंस होती हैं they are known as longitude. Basically इस जो क्लास का पर्पस है वो बहुत ही बेहतरीन क्लास का पर्पस है। हम इस चीज को एडवांस लेवल पे जाते हैं, जैसे हम जीपीएस की बात करते हैं, आज हमारे फोन में है, डिवाइसेस हमारे पास जीपीएस है, लेकिन जीपीएस को आप जो है जीपीएस किसी भी व्यक्ति का जो स्थान है और उसका समय यानी लोकेशन यानी X axis, Y axis, Z axis and T यानी टाइम जो है उसको जो है आइडेंटिफाई करता है। तो हमें इसके लिए बेसिकली अक्षांश और देशांतरों की जरूरत पड़ती है, यानी कि लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड।
अक्षांश में से कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट इस टॉपिक में दिया है, पृथ्वी के ताप कटिबंध, यानी कि जो इंपॉर्टेंट जो है वो जो इंपॉर्टेंट जो हमारे लैटिट्यूड्स हैं, जैसे जीरो डिग्री साढ़े बाईस नॉर्थ, साढ़े बाईस जो है वो साउथ, इसी तरह सिक्सटी सिक्स जो है पॉइंट फाइव का जो हमारा नॉर्थ और साउथ है। तो ये हमारे जो ताप कटिबंध, और इसके बीच में हमारे तीन ताप कटिबंध दिखाई पड़ते हैं। एक हमारा जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन के बीच में हमारा टॉरेट जोन होता है, इसको उष्ण कटिबंध बोलते हैं। उसके बियॉन्ड हमारा जो है टेम्परेट यानी शीतोष्ण कटिबंध, और सबसे ऊपर हमारा फ्रिजिड यानी शीत कटिबंध पाया जाता है। ये बेसिक कटिबंध जो होते हैं, ये जो हमारे जोन होते हैं, ये हमारी पूरी जो क्लाइमेटोलॉजी, हमारी पूरी लाइफ, हमारा कल्चरल सेटअप, हमारा इकोनॉमी, इन सबको जो है डेरिवेट करते हैं। लेकिन स्टूडेंट को यहाँ अपनी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करके रखनी पड़ेगी कि हमें इसको कैसे पढ़ना है। दूसरा जो देशांतर होता है, यानी कि जो लॉन्गिट्यूडनल यानी खड़ी खड़ी जो पोल टू पोल मैच करता है, वो बेसिकली हमारा जो है टाइम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो किसी भी देश का अपना एक जो है वो जिसे कहते हैं कि स्टैंडर्ड टाइम होता है, भारत का भी एक इंडियन जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है साढ़े बयासी, वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम लोग मानक रेखा के नाम से जानते हैं। इसी का ही एक्सटेंशन थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री में यहां से क्वेश्चन आया हुआ है, और वो है पृथ्वी की गतियां, यानी जो है वो अर्थ की मूवमेंट। तो अर्थ की मूवमेंट में सबसे पहले अर्थ अपनी जो है वो एक्सिस पे घूमती है, घूर्णन बोलते हैं इसको। और दूसरा परिक्रमण यानी रिवोल्यूशन होता है, रिवोल्यूशन यानी अराउंड द सन। और इसमें हमें दो इंपॉर्टेंट सेगमेंट देखते हैं, एक अयनांत यानी कि जो हम लोग और विषुव इक्विनॉक्सेस यानी सोलिस्टिस और इक्विनॉक्सेस, ये दो फेनोमेनन है। इसी बार जो आईएएस प्री हुआ था लास्ट ईयर का, उसमें आपने देखा कि अयनांत यानी ट्वेंटी फर्स्ट जून का क्वेश्चन डायरेक्टली जो है वो यहां से आया है। डायरेक्टली जो है वो अगर उसका आपने थोड़ा भी पढ़ा, मैंने जब इसको क्लास में पढ़ाया था, एज इट इज वो लाइन उठाकर जो है उन्होंने प्री में रख दिया था। अगर आपने पढ़ा है तो उसको डायरेक्टली आप जो है वो टिक मार के आगे बढ़ जाओगे। तो ये जो है वो इसकी सबसे खास बात है एनसीईआरटी की, आपको जो है सीधे सीधे क्वेश्चन मिलते हैं। अगला चौथा चैप्टर हमारा जो है मैपिंग को लेकर है, मानचित्रों को लेकर, जिसको हम लोग कार्टोग्राफी भी कहते हैं। तो यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन दी है वो आपके कोई बहुत खास काम की नहीं, you can skip the fourth chapter, आप चौथा चैप्टर छोड़ सकते हैं, इसमें आप समय मत लगाइए। फिफ्थ चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं तो फिफ्थ चैप्टर में हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, यानी कि basically that is one of the most important segment. यहीं से हमारा एनवायरमेंट ज्योग्राफी का बेस बनता है। और सिक्स क्लास में ही आप जो एनवायरमेंट ज्योग्राफी का एम्प्लाइड पार्ट है, यानी जो हमारा फिजिकल ज्योग्राफी और एनवायरमेंट ज्योग्राफी जहां मिक्सअप होती है, वो बेसिकली हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट बन जाता है। यही उसका इंट्रोडक्शन हो जाता है। तो जो प्रत्येक जो हमारे स्फेयर्स हैं, इंपॉर्टेंट स्फेयर्स की हम बात करें तो उसमें सबसे पहले हमारे पास जो है भूमंडल यानी लिथोस्फीयर है। लिथोस मतलब रॉक, जैसे हमारे जो कॉन्टिनेंट्स हो गए। दूसरा हमारा जलमंडल यानी जो हमारा ओशिनोग्राफी है, हाइड्रोस्फीयर के नाम से जानते हैं, तो ओशियंस इसके साथ पार्ट है। तीसरा हमारा जो है वो वायुमंडल है यानी एटमॉस्फेयर, और उसके साथ एक चौथा पार्ट जुड़ता है जिसको हम लोग जीवमंडल यानी बायोस्फीयर कहते हैं। बेसिकली ये चारों स्फीयर जो है वो कॉन्टिन्यूअस अमाउंट में एनर्जी और मैटर को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रांसफर करते हैं। और यहाँ आपको इंट्रो जो है एनवायरनमेंट का पहला इंट्रोडक्शन होता है, जो कि आगे चलकर आपकी पूरी फिजिकल ज्योग्राफी का बेस बनता है। अगर आपने इसको स्किप किया तो आप आगे चलकर इस इंटरेक्शन को समझ नहीं पाएंगे, how energy and matter flow from one point to another point. They are not linear concept, ये रेखीय कॉन्सेप्ट नहीं है, they are the circular और जो है जिसे हम लोग कहते हैं साइक्लिक कॉन्सेप्ट है, चक्र के रूप में चलता है। तो पांचवा चैप्टर एक one of the most important, आप इसको बहुत गहराई से समझोगे ये चीजें कैसे मेंटेन होती हैं। नेक्स्ट वन सिक्स चैप्टर की बात करें तो पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूपों में यहाँ कोर जो है वो ज्योग्राफी का बेस, खासतौर पे जियोमॉर्फोलॉजी भू आकृति का बेस रखा जाता है। तो इंपॉर्टेंट लैंडफॉर्म्स, तो इंपॉर्टेंट लैंडफॉर्म में सबसे पहले माउंटेन है जिसे हम लोग पर्वत कहते हैं, दूसरा पठार है जिसे प्लेट्यू कहते हैं, और मैदान यानी प्लेन्स के नाम से। आपको केवल तीन ही पढ़ने हैं, बाकी जो इंपॉर्टेंट इधर उधर के एग्जाम्पल्स कहानियां दी हैं आप उसको स्किप कर सकते हैं, उसमें आपको टाइम लगाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली यहां पर फेस करेंगे। इसके बाद यहीं पर जो है सिक्स क्लास में पहली बार ही हमें जो है वो इंडियन ज्योग्राफी का इंट्रोडक्शन करा दिया गया, यानी सेवन चैप्टर में आपको भारत की स्थिति यानी लोकेशन के बारे में पता चलता है। भारत की स्थिति को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत के पास लैंड बाउंड्री और ओशिनिक बाउंड्री यानी स्थल जो सीमाएं हैं और जो जलीय सीमाएं हैं दोनों के दोनों पाई जाती हैं। तो ऐसी कंडीशन में जब हम यहाँ पर देखते हैं तो हमें भारत की स्थिति यानी कि उसका लोकेशन क्या है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ये दक्षिण एशिया में है, हम इसकी लोकेशन के बारे में जानते हैं। ये बेसिकली आगे चलकर हमें आईआर पढ़ने यानी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को पढ़ने में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। दूसरा, भारत में कितने प्रकार के भौतिक यानी फिजिकल डिवीजन्स पाए जाते हैं। What do you mean by physical divisions? Physical divisions का मतलब होता है जहां पर भौतिक रूपों में यानी कि जो फिजिकल कंडीशंस होती है वहां हमें डिफरेंसेस देखने को मिलता है। कहीं पर हमारे पास रेगिस्तान है, कहीं पर हमारे पास तटीय यानी कोस्टल एरिया है, कहीं हमारे पास प्लेन है, कहीं हमारे पास माउंटेन है, कहीं पेनिनसुलर पार्ट है यानी प्रायद्वीपीय हिस्सा है। तो भारत में वो प्रमुख भौतिक विभाजन क्या है, यहाँ पर आपको उसका इंट्रोडक्शन देखने को मिलता है। एट्थ चैप्टर इसी का एक्सटेंशन है और भारत की जलवायु, वनस्पति और वन्य प्राणियों के बारे में बात होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से मैंने देखा है अल्टरनेटिव साल पे मुझे जो है वो एग्जाम में क्वेश्चन यहां से देखने को मिलते हैं, यानी इंडिया की क्लाइमेट, इंडिया का वेजिटेशन और इंडिया का जो फौना यानी फ्लोरा और फौना दोनों के बारे में हमें पढ़ना है। तो इंडियन मानसून, इंडियन मानसून में आपको सबसे पहले पढ़ना है दक्षिणी पश्चिम मानसून। 2011 IAS pre का डायरेक्टली क्वेश्चन था, लाइन उठा थी और उन्होंने क्वेश्चन बना दिया था। इसके बाद जो है वो हमारे पास जो है शीत ऋतु यानी जो हमारे पास विंटर मानसून है वो हमारा हिस्सा हो जाता है। आपको केवल दो टॉपिक पढ़ने, रेदर आपको कुछ भी इसमें जो है और ध्यान नहीं देना है। नेक्स्ट वन, जो प्राकृतिक वनस्पतियां भारत में पाई जाती हैं, ये एक हेडिंग है, इसको आपको पूरा का पूरा थॉरली स्टडी कर लेना है। इसी के साथ जो है वो एक चैप्टर है हमारा, इसी का एक सब पार्ट है, जो मेजर हेडिंग है वो हमारा वन है। और जैसा कि मैंने इसमें इंपॉर्टेंट भी लिख दिया, that is one of the most important segment, वनों के बारे में हम बात करेंगे। One of the most important segment इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहां से क्वेश्चन की अब प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हो चुकी है। तो वनों में अगर हम बात करें तो उष्णकटिबंधीय यानी कि जो हमारा जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, that is one of the, आपको यही हेडिंग उठानी है यहाँ पर। इसमें भी आपको दो चीजें पढ़नी है। इसमें एक वर्षावन रेन फॉरेस्ट, आप ये मान के चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। न सिर्फ ज्योग्राफी के क्वेश्चन आते हैं, ज्योग्राफी के अंडरस्टैंडिंग में भी ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये जाकर आगे हमारे साथ जुड़ता है, जब हम हायर लेवल पे एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी पढ़ते हैं तो वहां ये पार्ट जाकर ऑटोमेटिकली अटैच हो जाता है। बिना इसके आप कभी भी जो है आगे का पार्ट नहीं पढ़ पाओगे। दूसरा, पतझड़ वनों की हेडिंग पढ़नी है, यानी कि जो हमारे ऐसे फॉरेस्ट जो डेसिडुअस के नाम से जाने जाते हैं, जो एक खास मौसम में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। तो उष्णकटिबंध यानी कि जो आपका जो टेम्परेट क्या नाम है, जो उष्णकटिबंधीय वन है उसके बारे में हमें स्टडी करनी है। अगला है कटीली झाड़ियां, जिसको हम लोग जो है वो थ्रोनी श्रब्स के नाम से जानते हैं। आपको ये पढ़ना है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, यहां पर पढ़ना है। लेकिन लास्ट के जो दो पार्ट हैं ये यूपीएससी में सबसे ज्यादा बार पूछे गए क्वेश्चन है। जो uh, 2018 का भी जो पेपर था उसमें भी जो है पर्वतीय यानी माउंटेन फॉरेस्ट के बारे में पूछा गया था। तो पर्वतीय वन और मैंग्रोव तो नो डाउट ये हमेशा से यूपीएससी का सबसे सबसे ज्यादा एक खासम खास जो है वो टॉपिक रहा है। हर अल्टरनेटिव ईयर्स में मैंग्रोव वन, मैंग्रोव वन के टाइप, मैंग्रोव वन क्या होता है, उसकी क्या विशेषताएं होती हैं, क्या खतरे हैं, किस प्रकार की जो है प्रजातियों को संरक्षित करता है, इस पर ये कई कई बार जो है इस पर क्वेश्चन आ चुका है। तो केवल आपको दो टॉपिक इसमें पढ़ने हैं, एक पर्वतीय वन और दूसरा मैंग्रोव वन। तो ये जो है वो सिक्स क्लास की एनसीईआरटी रहा। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पूरी बुक को मैंने गिने चुने टॉपिक्स के अंदर जो है वो कन्वर्ट कर दिया है। यानी आप अगर अपनी तैयारी कर रहे हैं तो केवल इतने ही आप सब हेडिंग्स के साथ जो है उस सिक्स क्लास के एनसीईआरटी को पढ़ सकते हैं। पढ़ते समय एक बात ध्यान रखिएगा कि पढ़ते समय आपको बीटीएल का बारे में पता होना चाहिए, यानी कि बिटवीन द लाइन के कॉन्सेप्ट आपके पास बहुत अच्छे क्लियर होने चाहिए। यानी कि जो बातें कही जा रही हैं मुझे उसके निहितार्थ यानी उसकी मीनिंग के बारे में पता होना चाहिए। सिर्फ रॉट लर्निंग करने से, यानी हमने उसको पढ़ा, उसको उठाया और एक नोट्स के रूप में रख लिया, ये कभी भी आपकी हेल्प नहीं करेगा। आपको यहाँ पर जो है वो प्रॉब्लम काफी हो जाएगी। तो हमें जो है वो बहुत फोकस करके यहाँ इसकी स्टडी करना पड़ता है।